Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको फ्रंट स्लिट peplum kurti की cutting and stitching करना बताऊंगी। तो सबसे पहले हम फैब्रिक देख लेते हैं। इस कुर्ती को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ढाई मीटर सिंपल जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। जॉर्जेट का फैब्रिक हर एक मार्केट में मिल जाता है और काफ़ी कम बजट के साथ मिलता है। तो सिर्फ ढाई मीटर फैब्रिक में से घेरेदार कुर्ती हम बना के रेडी करेंगे। उसके बाद स्लिट में हम लेस अटैच करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये मिरर वर्क वाली लेस ली है। इस कुर्ती में हमारी सिर्फ साढ़े तीन मीटर के आसपास लेस यूज होगी। मैंने यहाँ पे पूरा पैकेट लिया है। साढ़े तीन मीटर आपको इस लेस लेनी है। लेस की डिटेलिंग काफ़ी अच्छी दी गई है, वीडियो में दिखा दूंगी जब हम इसे यूज करेंगे। उसके बाद लाइनिंग के लिए मैंने क्रेप का फैब्रिक लिया है जो आधा मीटर है। लाइनिंग हमारा सिर्फ टॉप पार्ट में ही अटैच होगा। अब जितनी आपको टॉप पार्ट की लेंथ चाहिए उसी के हिसाब से हमें लाइनिंग को कट कर लेना है। मुझे यहाँ पे टॉप पार्ट की लेंथ तेरह इंच पे चाहिए, एक इंच मैंने सिलाई मार्जिन के लिए रखा है। तो टोटल चौदह इंच पर टॉप पार्ट को कट करना है। जितने आपको लेंथ चाहिए उसी के हिसाब से कट कर लेना है। उसके बाद हम शोल्डर का मार्क लगाएंगे। तो शोल्डर की लंबाई है साढ़े छः इंच। जितनी शोल्डर के लिए है उतनी आर्मोल के लेंगे। आर्मोल के लिए भी साढ़े छः इंच पर मार्क लगा देंगे। उसके बाद हम फिटिंग में चेस्ट का मार्क लगाएंगे। तो फिटिंग में चेस्ट की लंबाई बत्तीस इंच पे है। बत्तीस को हमें चार से डिवाइड करना है। बत्तीस को चार से डिवाइड किया तो आठ इंच आया। अभी आठ में हमें आगे की तरफ डेढ़ से दो इंच सिलाई मार्जिन के लिए ऐड करना है। तो जितने भी आपकी चेस्ट की लंबाई हो उसको चार से डिवाइड करें और उसमें दो से डेढ़ इंच प्लस कर लें। अभी वेस्ट है यहाँ पे सात, यहाँ पे भी डेढ़ इंच प्लस कर लेंगे। आर्मोल में एक इंच पर गहराई दे देंगे और आधे इंच पर हमें फ्रंट पार्ट में गहराई देनी है इस तरह। अभी हम नेक का मार्क लगाएंगे। तो फ्रंट नेक को हम अलग कट कर रहे हैं। इसमें विड्थ रखेंगे तीन इंच। फ्रंट नेक को डीप में हम छः इंच पे कट करेंगे। बैक नेक को हम बाद में कट करेंगे। सबसे पहले हम फ्रंट नेक को ही कट करेंगे। फ्रंट नेक को डीप में छः इंच रखा है। एक बॉक्स बना देंगे। फ्रंट नेक को हम यहाँ पे डिजाइनदार बना रहे हैं। बॉक्स बनाने के बाद जहाँ पे बॉक्स का कॉर्नर है वहाँ पे ऊपर की तरफ डेढ़ इंच पे मार्क लगाना है और इस तरह इस मार्क को हमें नीचे तक मिला देना है। इस तरह से इस मार्क को बिल्कुल सीधा मिलाना है नीचे कॉर्नर तक और इसकी कटिंग कर देनी है। इस तरह से हमारा नेक कट होगा। अभी फिटिंग और आर्मोल की हमें कट कर लेनी है। सो उसके बाद हम बैक को हटा देंगे, फ्रंट को दोबारा सेंटर से फोल्ड कर दें और जो फ्रंट पार्ट में हमने गहराई दी थी आधे इंच पर उसको हमें कट करना है।
सो इस तरह से गहराई दे देनी है। उसके बाद हम बैक पार्ट लेंगे। बैक पार्ट को भी हमें सेंटर से फोल्ड करना है। बैक पार्ट में नेक का मार्क लगाएंगे। बैक नेक को डीप में रखेंगे सात इंच। आप चाहें तो इतना भी रख सकते हैं, बट बैक नेक डीप काफ़ी अच्छा लुक देगा। उसके बाद हमें गुलाई में शेप दे देनी है और इसकी कटिंग कर लेनी है इस तरह से। तो इस तरह हमें बैक और फ्रंट दोनों पार्टों को कट कर लेना है। उसके बाद हम मेन फैब्रिक को कट करेंगे तो लाइनिंग को इसके ऊपर रख देंगे और नीचे की तरफ आधा इंच का फैब्रिक ज़्यादा लेते हुए हमें मेन फैब्रिक को कट करना है। उसके बाद सेंटर से अलग कर लेंगे दोनों पार्टों को और नेक को हम किस तरह स्टिच करेंगे वो मैं आपको सिलाई मशीन पर बताऊंगी, क्योंकि इसमें फ्रंट पार्ट थोड़ा अलग है। उसके बाद हम बाजू की कटिंग करेंगे तो आपको इस तरह से बाजू को फोर फोल्ड करना है। जिस तरह हमने टॉप पार्ट को फोल्ड किया था उसी की तरह से बाजू के फैब्रिक को भी फोर फोल्ड कर लेना है। बाजू की लेंथ रखनी है यहाँ पे इक्कीस इंच, एक इंच सिलाई मार्जिन में जाएगा, बीस इंच में बाजू बन के रेडी हो जाएगी। अभी जहाँ से फैब्रिक खुला है वहाँ पे ढाई इंच पर नीचे की तरफ हमें मार्क लगाना है और बाजू में आर्मोल की लेंथ मैंने नौ इंच पे रखी है और ऊपर की तरफ भी हमें ढाई इंच पर मार्क लगाना है। जैसे हम नॉर्मल बाजू की कटिंग करते हैं उसी की तरह इसको भी कट कर लेना है। उसके बाद नीचे बॉटम की लेंथ हम साढ़े पाँच इंच पर रखेंगे, एक इंच प्लस करते हुए हमें रखना है। आर्मोल वाले मार्क और बॉटम वाले मार्क को इस तरह से इंच टेप को तिरछा रखना है और मिला देना है। अभी मार्क लगाने के बाद बाजू की हमें कटिंग कर लेनी है। अभी सेंटर पे एक कट लगा देंगे। इस तरह से हमें बाजू की कटिंग कर लेनी है। उसके बाद फ्रंट पार्ट में आधे इंच पर गहराई दे देंगे इस तरह और यहाँ पर एक मार्क लगा देंगे ताकि बैक और फ्रंट का हमें अटैच करते समय पता लग जाए। टॉप पार्ट और बाजू की कटिंग करने के बाद हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो जितना भी फैब्रिक हमारे पास बचा है इस फैब्रिक को हम लंबाई से दो भागों में रख लेंगे। तो मैंने यहाँ पे फैब्रिक को लंबाई से दो भागों में रख लिया है। इसकी एक साइड बंद है तो दूसरी साइड खुली है। जो बंद साइड है उसको भी हमें खोल लेना है इस तरह से। अगर आप इस कुर्ती को इस तरह ट्रायंगल शेप में कट करने से इसका घेर बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, इसलिए आपको इसको ट्रायंगल शेप में कट नहीं करना है। इसको हमें एक बार लंबाई से और फोल्ड करना है। तो इस कपड़े को हमें लंबाई से फोर फोल्ड कर लेना है। जैसे मैंने फोल्ड किया है आपको उसी के अकॉर्डिंग फोल्ड करना है। जो बंद वाली साइड है वहाँ पे हमारा वेस्ट का मार्क लगेगा, तो वेस्ट का मार्क हमें दोनों कॉर्नरों पे साढ़े चार इंच का लगाना है। ये मार्क मैं अट्ठाईस इंच के लिए बता रही हूँ। तो दोनों कॉर्नरों पे हमें साढ़े चार इंच पे मार्क लगा देना है इस तरह से। अट्ठाईस इंच पे मैंने यहाँ पे मार्क लगाया है। इससे बड़ा साइज़ अगर आपका है तो मैं आपको हर एक साइज़ के लिए मार्क लगाना यहाँ पे बताऊंगी।
तो साढ़े चार इंच पे मार्क लगाने के बाद गुलाई में शेप देनी है। उसके बाद जो हमने गुलाई में शेप दी है, इस पूरे मार्क को हमें मेजर कर लेना है। तो यहाँ पे जो वेस्ट की लंबाई है वो अट्ठाईस इंच पे है, अट्ठाईस को चार से डिवाइड करेंगे तो सात इंच आएगा। तो यहाँ पे जो लंबाई हमारी लगी है टोटल वो साढ़े सात इंच की लगी है। तो यहाँ पर हमने आधा इंच सिलाई मार्जिन के लिए ज़्यादा एक्स्ट्रा रखा है। तो इस तरह से आपको अट्ठाईस इंच के लिए मार्क लगाना है। अगर आपके इससे बड़ा वेस्ट का मार्क है तो आपको पाँच या साढ़े पाँच इंच पे यहाँ पे मार्क लगा लेना है। उसके बाद इसको पूरे मार्क को मेजर कर लें और मार्क लगा लें। नहीं तो इससे आसान तरीका मैं आपको बताती हूँ। जो हमने टॉप पार्ट को कट किया था, टॉप पार्ट को हमें सेंटर से फोल्ड करना है, फिर दोबारा से सेंटर से फोल्ड करना है। टॉप पार्ट को भी हमें चार भागों में फोल्ड कर लेना है, क्योंकि बॉटम भी हमारा चार फोल्ड है। अभी टॉप पार्ट को इसके बराबर में इस तरह से रख देंगे, ये ऐसे, और आपको यहाँ पे मार्क लगा लेना है। तो वेस्ट का मार्क आपका एकदम बराबर में लगेगा, चाहे आपका कितना भी बड़ा मार्क हो। अगर आप ये कुर्ती एक हैवी साइज़ के लिए बना रहे हैं तो फैब्रिक आपको तीन मीटर लेना पड़ेगा, जिसमें वेस्ट और लेंथ आपकी आराम से निकलेगी। उसके बाद हम अपनी लेंथ का मार्क लगाएंगे। तो जितने इंच की भी आपकी कुर्ती बन के रेडी हो, उसमें से हमें टॉप पार्ट की लेंथ माइनस कर देनी है। जहाँ पे वेस्ट का मार्क लगाया है वहाँ पे टॉप पार्ट की लेंथ माइनस होगी। यहाँ पे तेरह इंच मैंने ऊपर की तरफ निकाल दिया और साढ़े इकतीस इंच पे मार्क लगा दिया। अभी एक इंच मैंने यहाँ पे ज़्यादा लिया है सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर जो टोटल मेरा मार्क आया है वो साढ़े बत्तीस इंच पे आया है। अभी कॉर्नर पर इंची टेप को रखना है और जितना ही मार्क हमारा आया है इस मार्क को फॉलो करना है और पूरे में मार्क लगा देना है। तो यह कुर्ती मेरी साढ़े इकतीस इंच पे बन के रेडी होगी। अगर आपको इससे लॉन्ग कुर्ती चाहिए तो आपको फैब्रिक ज़्यादा लेना पड़ेगा, लेकिन यह कुर्ती शॉर्ट में बहुत अच्छी लगती है। तो कॉर्नर पे इंची टेप रखना है और इस तरह मार्क लगा देना है। सबसे पहले हम वेस्ट को कट करेंगे, उसके बाद बॉटम को कट कर लेंगे। इस तरह से हमें कट कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारे पास इतना बचा है, इसमें हमारी बाजू नहीं निकलेगी। अभी हम अपने बॉटम को ओपन करेंगे तो आप इसका घेर देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। ये रेडी होने के बाद इसका घेर और भी अच्छा आएगा। उसके बाद हम बैक को हटा देंगे और फ्रंट को दोबारा सेंटर से फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमें सेंटर से फोल्ड कर लेना है फ्रंट पार्ट को, और जहाँ से इसकी फोल्ड वाली साइड है उसको कट कर लेना है, क्योंकि यह कुर्ती हम फ्रंट स्लिट बना रहे हैं तो फ्रंट पार्ट के हमें दो पार्ट अलग-अलग करने हैं। तो ओपन करना है और इसको इस तरह से सेंटर से फ्रंट पार्ट को कट कर लेना है। फ्रंट पार्ट के दो पार्ट अलग-अलग कर लेंगे। अभी जो इसकी सीधी वाली साइड है उन साइडों को हमें रॉन्ग साइड की तरफ डबल फोल्ड करना है और सिलाई लगा देनी है। सबसे पहले हम अपने फ्रंट नेक को रेडी करेंगे। तो मेन फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग को रख देना है और इसके चारों ओर सिलाई लगाते हुए हमें अटैच कर लेना है। तो यहाँ पे आलपिन भी हमें लगा देनी है ताकि इधर उधर हिले नहीं।
मैं चाहती तो आपको वैसे भी बता सकती थी, लेकिन इस नेक की जो डिज़ाइन है वो थोड़ी अलग दी गई है, तो ऐसे ये समझ में नहीं आ गया, इसलिए मैंने सिलाई मशीन पे समझाना ज़रूरी समझा। सिलाई लगाने के बाद जो मेन फैब्रिक है उसको कट कर लेना है और कट करने के बाद यहाँ पे छोटे छोटे कट लगाएंगे। जहाँ पे कॉर्नर है वहाँ पे डीप कट लगेंगे। इस तरह हमें यहाँ पे डीप कट लगाने हैं ताकि अच्छे से फोल्ड हो जाए और नेक अच्छे से बन के रेडी हो। कट लगाने के बाद लाइनिंग को हमें रॉन्ग साइड की तरफ फोल्ड कर देना है और अच्छे से इसको सेट करना है और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देना है। फ्रंट नेक को बनाना है, इसी के अकॉर्डिंग बैक नेक को बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे फ्रंट नेक और बैक नेक को बना के रेडी कर दिया है। फिनिशिंग आप देख सकते हैं कितनी अच्छी आई है। आर्मोल और फिटिंग में जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था मैंने उसको हटा दिया है। टॉप पार्ट में बॉटम को अटैच करेंगे तो बैक पार्ट तो हमारा सिंपल ही रेडी होगा। इसके ऊपर बॉटम को रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। फ्रंट हमें किस तरह रेडी करना है वो आप देख लीजिए। सबसे पहले हमें अपने नेक का सेंटर लेना है और सेंटर पर एक मार्क लगा देना है। सो इस तरह से आपको अच्छे से इसका सेंटर लेना है। सेंटर लेने के बाद सेंटर पे हमारा मार्क लगेगा, यहाँ पर हमारी स्लिट अटैच होंगी। बॉटम की किनारियों को मैंने आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड कर लिया है और सिलाई लगा दी है। जो स्लिट थी उनको मैंने रेडी कर दिया है। जहाँ पे हमने सेंटर लगाया है वहाँ पर हमारा बॉटम अटैच होगा। तो इसके बिल्कुल सेंटर के पास में हमें स्लिट को रखना है और सिलाई लगा देनी है। दोनों स्लिटों को हमें बिल्कुल पास में रखना है और सिलाई लगा देनी है। सो, इस तरह से हमें सेंटर के बिल्कुल पास पास में रखते हुए स्लिट को अटैच कर लेना है और फिनिशिंग आप देख सकते हैं रॉन्ग और राइट दोनों साइड की कितनी अच्छी आई है। उसके बाद हम लेस को अटैच करेंगे। तो लेस की डिटेलिंग मैंने पहले भी बताई थी, मैं जूम से दिखा देती हूँ। लेस पे जो वर्क दिया गया है वो मिरर का वर्क है और बहुत ही क्वालिटी इसकी अच्छी है, काफ़ी डिटेलिंग इस पर प्यारी दी गई है। तो पर्सनली ये लेस मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। तो लेस हमारी कुछ इस तरह से रेडी होगी। जहाँ पे कॉर्नर है वहाँ पे लेस का कॉर्नर बनेगा, इस साइड भी कॉर्नर बनेगा और बॉटम तक लेस सीधी जाएगी। सो इस तरह से मैंने एक साइड में लेस को अटैच कर लिया है। अब दूसरी साइड में हम लेस को अटैच करेंगे। तो जो लेस की डिज़ाइन वाली साइड है वो बाहर की तरफ रहेगी और इस तरह से इसको रख देंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। जहाँ पे लेस का कॉर्नर बनेगा वहाँ पे हमें मिरर को निकालना पड़ेगा। तो पहले आपको एक आइडिया लगा लेना है कितना इसका कॉर्नर बनेगा, कितना ये लेस हमारी फोल्ड होगी, उसी के हिसाब से यहाँ पे मिरर निकाल देने हैं। मैंने यहाँ पे चार से पाँच मिरर निकाले हैं। अभी मिरर निकालने के बाद इसको फोल्ड कर देंगे और इसका कॉर्नर बनाएंगे। कॉर्नर बनाने के बाद यहाँ पे सिलाई लगा देनी है।
उसके बाद यहाँ पे सिलाई सीधी जाएगी, हमारी लेस सीधी जाएगी और फिर दोबारा से इसका कॉर्नर बनेगा और यहाँ पर भी हमें मिरर को निकालना है। तो जितने नीड हो उसी के हिसाब से मिरर को निकाल देंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो लेस की जो डिटेलिंग है वो बहुत ही प्यारी बनाई गई है। मुझे पर्सनली ये लेस बहुत अच्छी लगी है। आप देख सकते हैं लेस लगाने के बाद कुर्ती का लुक कितना प्यारा आया है। अभी दूसरी साइड में भी लेस पे सिलाई लगेगी क्योंकि ये लेस विड्थ में ज़्यादा है। जहाँ पे हमने कॉर्नर बनाया है वहाँ पे भी सिलाई लगेगी। कॉर्नर को आपको अच्छे से सेट करना है। इस तरह से जहाँ पे कॉर्नर बनाया है वहाँ पे भी हमारी सिलाई लगेगी। जब भी आप लेस लें तो इस बात का ध्यान में रखें कि लेस की डिटेलिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि ये कुर्ती बिल्कुल सिंपल है, इसमें सिर्फ लेस की डिटेलिंग हमने दी है। लेस की डिटेलिंग अच्छी होगी तभी कुर्ती का लुक अच्छा आएगा। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आया है। लेस को अटैच करने के बाद कुर्ती का लुक कितना अच्छा लग रहा है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने बना के रेडी किया है। और लुक देख सकते हैं कितना प्यारा आया है। बैक पार्ट को तो हमें सिंपल ही रेडी करना है। उसके बाद दोनों की कंधे जॉइंट कर लेंगे तो दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रख देंगे और कंधे पे सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे कंधे पे सिलाई लगा दी है। उसके बाद हम बाजू को अटैच करेंगे तो सेंटर के ऊपर सेंटर रख देंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। बाजू के बॉटम को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड कर दें और सिलाई लगा दें और बाजू के बॉटम पर भी हमें लेस को अटैच करना है। इस तरह से रख देना है और सिलाई लगा देनी है। सो इस तरह से मैंने यहाँ पे दोनों बाजू के बॉटम पे लेस को अटैच कर दिया है। अभी आपका जो भी मेजरमेंट हो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फिटिंग में सिलाई लगा लें। सो इस तरह से हमें अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फिटिंग में सिलाई लगा देनी है। इस कुर्ती के बॉटम पे मैंने प्लास्टिक वाला पिको करवाया है। सिंपल सिलाई मशीन से या सिंपल धागे से इस, इसका लुक इतना अच्छा नहीं आएगा, तो आप इसके बॉटम में प्लास्टिक वाला पिको करवा लें। मेरे पास सिंपल सिलाई मशीन है इसलिए मैंने मार्केट से इसमें प्लास्टिक वाला पिको करवाया है और पिको करवाने के बाद इसका लुक बहुत प्यारा आया है। एंड यहाँ पर मैंने फैब्रिक लटकन बनाए हैं। इन फैब्रिक लटकन पे मैंने ट्रायंगल लेस लगाई है। सो कुर्ती का ये फाइनल लुक है और बहुत ही प्यारा इसका लुक आया है। एंड इसके साथ मैंने यहाँ पे ये अम्ब्रेला प्लाजो बनाया है। इसके बॉटम पे मैंने पिको करवाया है। इसकी वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो मैं लिंक आपको एंड स्क्रीन में दे दूँगी। तो इसके साथ मैंने ये नेट का दुपट्टा लिया है और ये लेस के साथ एकदम मैच हो रहा है। तो ये हमारे फाइनल कुर्ती का लुक है। आज के लिए सिर्फ इतना ही।